अपनों की ठुकराई हुई वृंदावन में जिन्हें सहारा मिला और जिनकी ज़िंदगी से रंग गायब हो गए थे, आज वही माताएं दूसरों के जीवन में रंग भरने का कार्य कर रही हैं। होली का अबीर गुलाल और प्राकृतिक जो गुलाल ये बना रही हैं, मेरे साथ में एक माताएं हैं, मैं इनसे जान लेता हूं कि ये कब से इस गुलाल को बना रही हैं और यहाँ रहते हुए उन्हें कितना समय हो गया। क्या नाम है माता आपका?
पार्वती।
यहाँ आश्रय सदन में आप कब से रह रही हैं?
तीन तीन साल से कार्य चालू है और रह रहे हैं दस साल से।
तो किस तरह से ये गुलाल आप बनाती हैं?
बिहारी जी के चरणों के फूल आते हैं, वो वे फूल सुखाए जाते हैं, फिर मशीन के द्वारा पीसते हैं, फिर पाउडर बनता है, पाउडर बनाए के फिर ये मिलाए के गुलाल बनता है और गुलाल बन के बाहर को जाता है।
आ, मत आप यहाँ गुलाल तीन साल से लगातार बना रही हैं और यहाँ कई तरह के प्राकृतिक जो रंग हैं, प्राकृतिक जो फूल हैं, उनसे आप गुलाल बनाती हैं। कैसा लगता है जब आप ये गुलाल बनाते हैं?
ऐसा लगता है कि प्रभु के हेत गुलाल बनाए रहे हैं और बिहारी जी के चरणों के फूल हैं। ये फूल बेकार थे, आज ये किस्मत फूलों की जग गई, इनके साथ में मेरी जग गई हैं। मैं काम भी कर रही हूँ, मेरो पालन भी हो रहा है और गोविंद के नाम से गुलाल बनाए रहे हैं। गोविंद के द्वारा बिकने भी जा रहे, ब्रज का गुलाल भी चल रहा है नाम से कि ब्रज का गुलाल है।
आप ये गुलाल जो बनाती हैं तो मन में कैसा भाव होता है?
बहुत अच्छा होता है भाव कि गोविंद तुमने बहुत अच्छे करो कि आज देखो ब्रज से हम गुलाल बनाए ना। गोविंद कितना बड़ा कि ये सर से लगा के आपकी दुनिया में लग रहा हुआ है, हैं? ये गुलाल की कोई कीमत है, हैं? होली के त्योहार में ये कितना बड़ा दिन आता है, किस्मत वालों को मिलता है, तब ये गुलाल लगाया जाता है।
मतलब एक बात बताइए, जब आप गुलाल बनाते हैं, भाव आपके में गोविंद का आता है। आ, ये काम जो है आप तीन साल से भी कर रहे हैं, लगातार इस तीन साल से काम कर रहे हैं, लेकिन आ, ये जो आ, कितना समय आप इसमें गुलाल बनाने में देते हैं और इसके एवज में आपको क्या मानदेय मिल दिया जाता है?
एक घंटा कभी डेढ़ घंटा लग जाता है, कोई शक्ति से काम लेते नहीं हैं और मेरी महीनावारी देते हैं पचास रुपया।
पचास रुपये प्रतिदिन के हिसाब से।
हाँ हाँ।
तो आपका जो खर्चा आप आपका जो खर्चा है वो पचास रुपये पर डे के हिसाब से चल जाता है।
बैंक द्वारा आता है मेरा पैसा।
महीने में कितने हो गए उतने, जैसे अपना बुज़ुर्ग हैं, अपने पेट पालना कर रहे हैं, घर से ठुकराए हुए हैं तो चल ही जाता है।
एक बात और बताइए मेरे को, ये आप जब गुलाल बनाते हैं तो आप सारी माताएं जब गुलाल बनाने में लगती हैं तो कितना एक दिन में गुलाल तैयार कर देते हैं?
एक दिन में तो ये हमारी मैडम साहब जाने। जो
फिर भी एक कितना आपके अनुमानित कितना होगा पूरा गुलाल?
कर देते होंगे चार, कम से कम पाँच छः किलो।
पाँच छः किलो हो जाता है।
हाँ हाँ।
अच्छा।
हाँ।
अ, ये मेरे साथ में जो रुक्मणी विहार में आश्रय सदन है वो माताएं थीं। इन्होंने बताया कि किस तरह से ये लोगों को उनके जीवन में रंग भरने का कार्य कर रही हैं। लगातार ये जो योजना है, इस योजना के अंतर्गत यहाँ दर्जनों माताएं आप देख सकते हैं कि किस तरह से यहाँ गुलाल बना रही हैं। और ये जो गुलाल बनाया जाता है, जो बिहारी जी के साथ साथ अन्य मंदिरों मंदिर जो हैं उनसे ये फूल मंगाए जाते हैं और उस फूल से इस प्राकृतिक गुलाल को तैयार किया जाता है। निर्मल राजपूत, rajasthan patrika, मथुरा।